Good morning friends, exam Guru YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं प्रदीप। आज की वीडियो हमारी जो हज़ार क्वेश्चन की सीरीज़ चल रही है उसकी सातवीं वीडियो है। छः मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखी है तो आप उसको जा कर के देख लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए आइए शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपका दे रखा है, how much will be added to each terms three ratio five that it will be two ratio three. आपको दे रखा है थ्री रेशो फाइव के प्रत्येक पद में कितना जोड़ा जाए कि ये आपका टू रेशो थ्री हो जाए। इसके करने के दो तरीके हैं। सबसे पहला तरीका क्या है आपका, थ्री रेशो फाइव दे रखा है और टू रेशो थ्री दे रखा है। आप क्या करोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, इधर करोगे नाइन और इधर करोगे तो टेन, यानी कि ये नाइन से टेन हो गया। थ्री थ्री जा नाइन, टू फाइव जा टेन, नाइन से टेन हो गया। कितना ऐड हुआ है, ऐड हुआ है प्लस का वन, तो आपका आंसर हो जाएगा वन। ओके, ये एक सिंपल मेथड है। सेकंड आपका क्या है, आप ये भी कर सकते थे, सपोज नंबर थ्री अपॉन फाइव है, हमने ऐड करा एक्स, तो कितना हो गया ये टू अपॉन थ्री। अगर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व करोगे तो भी आपका आंसर एक्स की वैल्यू वन आ जाएगी। ओके, कर लीजिएगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन दे रखा है हमारा, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक थोक व्यापारी एक रिटेलर को फाइव परसेंट के लाभ पर एक जैकेट बेचता है। यानी कोई होलसेलर है, उसने क्या करा, फाइव परसेंट के प्रॉफिट पे उसको बेचा है। खुदरा विक्रेता उसे दस परसेंट के लाभ पर ग्राहक को बेचता है। होलसेलर ने फाइव परसेंट पे दिया रिटेलर को, रिटेलर ने कस्टमर को दिया टेन परसेंट के प्रॉफिट पे। और कस्टमर कितना पे करता है, कस्टमर पे करता है four thousand one hundred fifty eight. अब आपको इसको कहाँ जाना है, हमें पता लगाना है कि थोक व्यापारी ने इसकी लागत जो थी क्या दी थी, यानी कि थोक व्यापारी को इसका कितनी लागत पड़ी थी। तो अभी इन्होंने सब प्रॉफिट दिया है, अब हमें वापस जाना है सीपी पर। तो हम क्या करेंगे, जो थोक विक्रेता था सौ रुपये की चीज़ थी उसने एक सौ पाँच में बेची, पाँच परसेंट का प्रॉफिट मतलब एक सौ पाँच परसेंट पे, तो एक सौ पाँच से डिवाइड कर देंगे और हंड्रेड से मल्टीप्लाई, उसके बाद बात करें रिटेलर की, रिटेलर ने क्या किया, सेम एज उसने दस परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा, यानी कि सौ रुपये की वस्तु थी तो उसने एक सौ दस रुपये में बेची होगी, तो एक सौ दस से डिवाइड करेंगे और हंड्रेड से मल्टीप्लाई। अब आप इसको सॉल्व कर दोगे, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाएगा, कितना आएगा, three thousand six hundred, option D. ठीक है, आप इसको सॉल्व कर लेना, इसको पाँच से काट के फिर इक्कीस से कट जाएगा, ये आपका सिंपली हो जाएगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखो अगला क्वेश्चन आपका दे रखा है, साठ आदमी किसी कार्य को दो सौ पचास दिन में समाप्त कर सकते हैं, यानी कि टोटल वर्क जो आपका है साठ आदमी है, ढाई सौ दिन में काम कर सकते हैं, दो सौ दिन तक उन्होंने कार्य कर लिया। इसका मतलब अब कितने दिन का काम बचा हमारा, पचास दिन का। साठ आदमी पचास दिन तक काम करेंगे। और क्या कह रहा है वो, दस दिन किसी वजह से कार्य नहीं हो पाया, ख़राब मौसम के कारण, यानी वेदर जो था वो ठीक नहीं था, उसकी वजह से क्या हुआ, दस दिन काम डिले हो गया। अब टाइम पे उन्हें काम कंप्लीट करके देना है, तो कितने और वर्कर्स की रिक्वायरमेंट होगी काम को टाइम पे कंप्लीट करने के लिए। तो देखिए साठ तो पहले थे ही, मैंने मान लिया एक्स आ जाएंगे, ठीक है, और आप इनटू में कितने दिन में काम ख़त्म करना है, फोर्टी। इसको आप सॉल्व कर दो। देखो जीरो से जीरो कटा, चार से काटेंगे पंद्रह बार पे, पंद्रह की पाँच में करेंगे पिछहत्तर, प्लस का सिक्सटी इधर आएगा माइनस का, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी सॉल्व करोगे तो पंद्रह, यानी कि पंद्रह वर्कर्स की और रिक्वायरमेंट है। पंद्रह वर्कर और आ जाएंगे तो आपका काम कंप्लीट टाइम पे हो जाएगा। Okay, I hope so clear हुआ होगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है, एक समकोण त्रिभुज का आधार बारह सेंटीमीटर तथा शीर्ष लंब पाँच सेंटीमीटर है, उसके विकर्ण के विपरीत शीर्ष से लंब दूरी ज्ञात करो। ये कोई आपका एक राइट एंगल ट्रायंगल दे रखा है, ठीक है, ये आपको दे रखा है बारह, आधार बारह है, लंब पाँच है, पाइथागोरस थ्योरम से ये निकल के आ जाएगा तेरह, ठीक है, इस तरीके से निकालोगे बारह का स्क्वायर पाँच का स्क्वायर, बारह का वन फोर्टी फोर, पाँच का पच्चीस, दोनों को जोड़ा वन सिक्सटी नाइन और वन सिक्सटी नाइन का रूट होता है तेरह। ठीक है, तो ये आपका तेरह आ गया टोटल, यानी कि आपकी जो कर्ण है हाइपोटेनियस है वो आपकी तेरह निकल के आ गई। अब उसने हमें क्या बोला है, हमें निकालना है यहाँ से यहाँ तक की लंबाई ये। तो देखो इसका एक शॉर्ट तरीका क्या है, जो इसकी लेंथ होती है ना, इन दोनों के गुणनफल और इसके डिवाइड करने पे निकल के आ जाती है, यानी कि बारह इंटू में पाँच और नीचे थर्टीन। ठीक है, रिपीट कर रहा हूँ, लंब और आधार यानी कि बेस और परपेंडिकुलर की मल्टीप्लाई करो और हाइपोटेनस से डिवाइड कर देते हैं तो आपका आ जाती है ये जो आपकी अपोजिट वर्टिक्स होती है लाइन। इसको सॉल्व कर दो, ये आपको हो जाएगा बारह पंचे साठ, ये हो जाएगा साठ बटे में तेरह, तेरह से भाग करोगे तेरह कम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, तेरह चौके बावन, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू, बचा आठ और नीचे तेरह। तो ये ऑप्शन कहाँ है, ये ऑप्शन आपका दे रखा है B. Okay, I hope clear हुआ होगा। क्या करना था आपको, सिंपल सा था कि इसमें डायग्राम दे रख बनाना था, ये ये दे रखी है बारह, ये दे रखी है पाँच, ये तेरह निकल के आ गई, ये निकालनी है। तो इसकी जो लेंथ होती है इन दोनों का प्रोडक्ट होता है और इससे डिवाइड करते हैं। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है, ये दे रखा है find the LCM two upon nine, three upon fourteen and two upon seven upon twenty. तो देखो इस तरह के क्वेश्चन में क्या होता है, जब भी अपॉन में आए एलसीएम एचसीएफ निकालने को बोले, अगर आपसे एलसीएम बोल रहा है तो ऊपर वाले का एलसीएम लो, अगर आपसे एलसीएम बोल रहा है तो ऊपर वाले का एलसीएम और नीचे वाले का एचसीएफ, और अगर आप, आपसे एचसीएफ बोले तो ऊपर वाले का एचसीएफ और नीचे वाले का एलसीएम। ठीक है, मतलब जो यहाँ होगा वही सामने होगा, उसके अपोजिट नीचे होता है। चलिए तो अब क्या हुआ, यहाँ पे एलसीएम बोला है तो हमें इसका एलसीएम लेना पड़ेगा। एलसीएम कितना आ जाएगा, कुछ भी कॉमन नहीं है तो सात या इक्कीस दूनी बयालीस, बयालीस आपका एलसीएम आ गया। एचसीएफ नीचे वाले का एचसीएफ ले लो, एचसीएफ देखा कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा यानी कि वन, तो आपका आंसर हो गया, एक सेकेंड, देखो दोबारा करता हूँ, इसका एलसीएम 42 और एचसीएफ 1, आंसर आपका आ गया 42। आंसर विल बी 42 सी, यानी कि थर्ड आपका आंसर हो गया। ठीक है, सिंपल था। एलसीएम आप लेना चाहो तो आप ले लो, वैसे प्रैक्टिस करोगे तो आप भी फास्ट कर, अ, एलसीएम ले लिया करोगे। सात, सात, तीन और दो का एलसीएम ले लो, दो से काटोगे सात ऐसे ही रहेगा, तीन ऐसे ही रहेगा, यहाँ वन आएगा, थ्री से काटोगे सेवन बचेगा, तो सात तीन इक्कीस, इक्कीस दूनी बयालीस। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखो अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है आपका, the product of two number is two one six, यानी दो नंबरों का गुणनफल दो सौ सोलह दे रखा है और एच सी एफ दे रखा है छः, एल सी एम निकालो। तो मैंने आपको बताया था एक फॉर्मूला होता है ए इंटू में B equal to H C F into में एल सी एम। पहले भी कई बार कर चुके हैं क्वेश्चन हम। ये आपको दे रखा है दो सौ सोलह, एच सी एफ आपको दे रखा है छः, एल सी एम निकालना है, छः से डिवाइड करोगे कितना आएगा छत्तीस, तो छत्तीस आ गया आपका एल सी एम। ठीक है, आंसर हो जाएगा आपका फोर्थ। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन दे रखा है, ये भी सेम उसी तरीके का है थोड़ा सा। देखो इसमें क्या दे रखा है, if the product of two number is two one six zero and the H C F is six then the ratio of H C F and L C M. यानी कि इसमें आपको ए और बी दे रखा है, एच सी एफ दे रखा है, एच सी एफ और एल सी एम का रेशो निकालना है। सेम फॉर्मूला वही लगेगा, A B equal to H C F into में L C M. Two one six zero equal to six into में एल सी एम, डिवाइड करोगे तीन सौ साठ बार पे आएगा, क्योंकि छः से करोगे छत्तीस बार पे आएगा, जीरो का जीरो, यानी एल सी एम आ गया तीन सौ साठ, एच सी एफ दे रखा है सा-, छः, किसका बोला है एच सी एफ और एल सी एम, तो आपको हो जाएगा छः, देखो हो जाएगा आपका छः रेशो तीन सौ साठ। ठीक है, छः से काटोगे कितनी बार पे कटेगा, वन रेशो ये कटेगा साठ बार पे, तो आपका वन रेशो सिक्सटी आंसर हो जाएगा ए। आंसर देखो ध्यान से, क्योंकि बी में दे रखा है सिक्सटी रेशो वन, तो आप ये भी लगा सकते थे गलती से, पर यहाँ ध्यान दो क्या है, पहले दिया है एच सी एफ, बच्चे गलती कर देते हैं, एच सी एफ दिया तो पहले आप एच सी एफ की ही वैल्यू रखोगे, बाद में एल सी एम की। ठीक है, तो दोनों सिक्स से कटेंगे, वन बार पे सिक्सटी बार पे, तो आपका वन रेशो सिक्सटी आंसर होगा, ना कि sixty ratio one. Okay, clear है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है आपका, नेक्स्ट है कि एक्स दे रखा है one upon three Y, Y दे रखा है one upon two Z, X Y Z निकालना है। तो देखिए ये जो वाई इधर मल्टीप्लाई में इधर आएगा डिवाइड हो जाएगा, यानी एक्स अपॉन में वाई हो जाएगा आपका one ratio three, one upon three, और इधर से जेड आ जाएगा तो वाई बटे में जेड हो जाएगा आपका वन अपॉन टू। तो एक्स और वाई की रेशो क्या आ गई, एक्स रेशो वाई हो गया आपका वन रेशो थ्री, और वाई जेड कितना हो गया, वाई जेड हो गया आपका कितना, वन रेशो टू। तो मैंने आपको बताया था जो खाली हो वहाँ पे बगल में वही लिख देते हैं, सीधी सीधी मल्टीप्लाई वन, ये वन हो जाएगा आपका वन थ्री, ये वन हो जाएगा, ये आपका थ्री हो जाएगा और ये आपका सिक्स हो जाएगा, यानी one ratio three ratio six. इस हिसाब से आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, आंसर सी। ठीक है, और अगर आपको ये वाला नहीं आया तो हमने देखो अभी एक्स और वाई की रेशो क्या निकाल ली, वन रेशो थ्री आ गई, और वाई और जेड की रेशो क्या आ गई, वन रेशो टू आ गई। उल्टा एन कर दो वन, फिर इसकी इसमें मल्टीप्लाई थ्री, फिर इसकी इसमें मल्टीप्लाई सिक्स। ये वाले तरीके से भी आप निकाल सकते थे। Okay, I hope so clear हुआ होगा आपको। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए अगला क्वेश्चन दे रखा है आपका, क्या दिया है कि छः कारीगर सोलह दिन में नाइन्टी सिक्स खिड़कियां बनाते हैं, यानी कि छः वर्कर सिक्सटीन दिन में नाइन्टी सिक्स काम करते हैं, और अगर आठ कारीगर चार दिन में कितनी खिड़कियां बनाएंगे, एक्स मान लिया, इसको सॉल्व कर दो आपका आंसर आ जाएगा। देखो आप क्या कर सकते हो, इसको छः से कट रहा है, छः से कटेगा कितनी बार पे, छः कम छः और बचा कितना तीन, छः छः छत्तीस, सोलह। ठीक है, उसके बाद आपका सोलह कट गया, सोलह से सोलह बार पे कट जाएगा ये, यानी आठ चौक बत्तीस, यहाँ बचा वन बराबर में बत्तीस बटे में एक्स, एक्स इधर आ जाएगा तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी बत्तीस, यानी कि बत्तीस दिन में काम हो जाएगा। आंसर आपका हो जाएगा डी। ठीक है, दोबारा कर देता हूँ, सिक्स इंटू में सिक्सटीन अपॉन में नाइन्टी सिक्स और बराबर में आपका एट इंटू में फोर अपॉन में एक्स। ठीक है, इससे कट जाएगा वन बचेगा, तो वन बराबर में बत्तीस बटे में एक्स, एक्स इधर आ जाएगा, x equal to thirty two.
चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखो क्या दे रखा है आपका, LCM of two consecutive even number are one double four, find the number. यानी दो कंसेक्यूटिव नंबर है और उनका H C M, L C M दे रखा है वन डबल फोर। तो सिंपल सा आप इसमें से सबका ऑप्शन यूज़ करके भी कर सकते थे, जिसका एलसीएम 144 आएगा वही आपका आंसर हो जाता, ठीक है। पर मैं आपको बताता हूँ इसे कैसे कर सकते हैं। देखो वन डबल फोर है, इसका मैं फैक्टर कर सकता हूँ टू इंटू में सेवेंटी टू, एक सौ चवालीस आएगा। इसको भी क्या फैक्टर कर सकता हूँ, एट और नाइन, आठ निम बहत्तर। तो आपका जो नंबर होगा ना, क्या होंगे, इस टू की मल्टीप्लाई इसमें भी कर दो सोलह, और इस टू की मल्टीप्लाई इसमें भी कर दो एट्टीन, यानी सोलह अट्ठारह आंसर हो जाएगा। और आप ऑप्शन यूज़ करके भी कर सकते थे, जिसका एलसीएम 140 आएगा वही आपका आंसर हो जाता, ठीक है। चलिए ये ट्रिक थी। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है, पंद्रह litre of a mixture contains alcohol and water in the ratio one ratio four, and if three litre of water mix in in it the percentage of alcohol is the new mixture will be. देखो पंद्रह लीटर का कोई मिक्सचर दे रखा है अल्कोहल और पानी का, ठीक है, उसमें रेशो क्या है वन रेशो फोर, ठीक है। उसके बाद वो कह रहा है तीन लीटर पानी इसमें मिला दिया जाए तो अल्कोहल का प्रतिशत क्या हो जाएगा। तो इनमें देखो सिंपल सी रेशो की तो कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी हमें, ठीक है, बिना रेशो के सिंपल सा होगा कि पहले कितना था पंद्रह लीटर, तीन लीटर क्या करा पानी मिला दिया, तीन लीटर पानी मिला दिया तो अब कितना हो गया अट्ठारह लीटर हो गया होगा। भाई पहले पंद्रह लीटर था परंतु तीन लीटर पानी मिलाया, कितना मिलाया तीन लीटर, तो पंद्रह था पहले, तीन अब मिला दिया तो टोटल कितना हो गया अट्ठारह लीटर। इसका परसेंटेज निकाल दो, छः बार पे आएगा, छः से काटेंगे तो सोलह पॉइंट सिक्स सिक्स सेवन, ठीक है। ऑप्शन रेशो में दे रखा है, फ्रैक्शन में तो देखो छः बटे में सॉरी तीन बटे में अट्ठारह इंटू में हंड्रेड, छः से काटोगे तो सोलह सही दो बटे तीन, आंसर आपका हो जाएगा बी। ओके, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन दे रखा है, और जो भी वीडियो को देख रहे हैं अगर आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, ठीक है, और सब्सक्राइब करें, और जितना हो सके अपने फ्रेंड्स को स्टडी ग्रुप में जितने भी उन पे शेयर करें। चलिए देखिए क्वेश्चन क्या दे रखा है, दो लड़कों की आयु का वर्तमान फोर रेशो सेवन है, यानी वर्तमान में जो उनकी एज दे रखी है, कितनी दे रखी है? फोर रेशो सेवन। दो साल बाद उनकी आयु कितनी हो जाती है? दो रेशो तीन। ये दो साल बाद हो जाती है। तो दो साल बाद अगर एज दे रखी है तो सभी की जो रेशो होगी वो सेम बढ़ेगी, पर यहाँ देखो दो बढ़ रही है और यहाँ पे चार, तो हमें इसको इक्वल करना पड़ेगा। इक्वल करने के लिए इसमें कितने का गैप है? तीन का, तो इनको तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो तीन से मल्टीप्लाई करेंगे हो जाएगा छः और ये हो जाएगा नौ। अब कितने का गैप आया? दो का, इधर भी आया दो का, तो चार से छः पहुँचे हैं वो। कितने साल में? दो साल में, यानी दो साल में ही दे रखा है। दो साल बराबर दो के हैं, मुझे निकालना बारह साल का है, तो इन दोनों में बारह जोड़ दो, बारह और चार कितना हो जाएगा? सोलह, और जब सात में बारह जोड़ेंगे तो उन्नीस, तो सोलह रेशो उन्नीस आपका आंसर हो जाएगा डी। क्लियर हुआ? रिपीट कर देता हूँ। देखिए उसने क्या दे रखा है, फोर फोर रेशो सेवन दे रखा है और उसके बाद रेशो दिया टू रेशो थ्री। अभी इनका गैप अलग अलग है, इक्वल करने के लिए हमें मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी तीन से। जब इसमें भी तीन से करोगे, इसमें भी तीन से करोगे, तो ये हो जाएगा छः रेशो नौ। अब देखो यहाँ गैप कितने का है, यहाँ भी गैप है टू का, और टू का है और उसने बोला ये दो साल बाद का, टू का टू है तो बारह कितने के बराबर होगा? बारह के, तो इसमें बारह प्लस कर दो, किसमें? छः में, तो बारह में छः जोड़ेंगे सोलह और सात में छः जोड़ेंगे तो उन्नीस। ओके, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट, अब मैं आपको छः वीडियो पहले ही बना चुका हूँ, इसलिए अब क्वेश्चन को हम थोड़ा फास्ट करेंगे, आपकी भी स्पीड बननी चाहिए। और अगर आपको अभी भी लग रहा है कि आपकी स्पीड स्लो चल रही है तो आप मेरी जो पहले वीडियो अपलोड कर चुका हूँ उनको जाके ज़रूर देखें, वहाँ पे आपको बहुत ही स्लो स्लो में कई मेथड से बताया गया है, आप फिर उसको थोड़ा सा फास्ट कर लोगे। चलिए चलते हैं अगला क्वेश्चन, देखिए क्या दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a vertical stick twelve centimetre long cast shadow eight centimetre long on the ground. At the same time a tower का shadow four three two metre long on the ground, the high highest, uh, height of the tower will be, यानी कि जो टावर की हाइट है वो क्या होगी। क्या कह रखा है, बारह सेंटीमीटर ऊंचाई ऊंची छड़ी की छाया आठ सेंटीमीटर है। यानी अगर कोई डंडी जो है, मान लो कोई ये डंडी है, ये कितने की है, बारह सेंटीमीटर की है, तो इसकी शैडो कितनी बनती है, इसकी शैडो बनती है आठ। ठीक है, अब वो कह रहा है कि उसी समय एक अन्य टावर की छाया, यानी एक दूसरा बड़ा टावर दे रखा है, अब उसकी शैडो कितनी दे रखी है, फोर थ्री टू, तो ये कितनी होगी भैया, सिंपल सा इससे डिवाइड कर दो और फिर इससे मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका फोर थ्री टू छाया दे रखी है, ठीक है, और ये हाइट दे रखी है किसकी, ऊंचाई। तो आप क्या करो, छाया से छाया को डिवाइड कर दो और मल्टीप्लाई कर दो बारह से, ठीक है। तो देखो आप क्या करोगे, डिवाइड करोगे आठ से, कितनी बार पे आएगा, आठ छिंग आठ चौक बत्तीस, आठ पंचे चालीस और आठ चौक बत्तीस, फिफ्टी फोर इंटू में ट्वेल्व, तो कितना आ जाएगा, मल्टीप्लाई कर दो, बारह एकम बारह, बारह दून चौबीस, बारह तेरह छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस की आठ, कैरी लगा फोर, बारह पंचे साठ और चार चौंसठ, यानी कि सिक्स फोर एट आपका आंसर हो गया। आंसर हो जाएगा आपका बी, ठीक है। रिपीट कर रहा हूँ, क्वेश्चन कह रहा है कि ये जो आपकी बारह सेंटीमीटर की ऊंची छड़ी है, ये बारह सेंटीमीटर की, तो इसकी शैडो आ रही है आठ। इसी प्रकार से अगर दूसरी दे रखी हो, कितनी आपके शैडो दे रखी है, फोर थ्री टू, और निकालनी मुझे क्या है इसकी हाइट, तो इससे डिवाइड करेंगे और इससे मल्टीप्लाई जो आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जो भी वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, ठीक है। चलिए आप अपना सपोर्ट इसी तरीके से दे सकते हैं हमारे सब्सक्राइबर बढ़ाकर। चलिए, और जो भी आपके व्यू हैं इस वीडियो में वो अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगला क्वेश्चन दे रखा है, the sum of square of two positive number is hundred and the difference of their square is twenty eight, find the sum of the number. दो धनात्मक संख्याओं के वर्गों का योग आपको दे रखा है सौ, पहला एक्स स्क्वायर दूसरा वाई स्क्वायर, हंड्रेड, इनका अंतर दे रखा है अट्ठाईस, ठीक है। यहाँ से आप कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका एक सौ अट्ठाईस, दो से काटोगे चौंसठ, एक्स स्क्वायर, स्क्वायर हटेगा इधर रूट चढ़ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई आपकी आठ। अब आप खुद समझ सकते हो, आप यहाँ पर रख दो, ठीक है, अगर यहाँ पर रखूँगा आठ, यानी कि ये आठ है, ये दस का स्क्वायर है, बीच में क्या होना चाहिए, छः का स्क्वायर होगा, क्योंकि ट्रिपलेट क्या होती है, आठ छः दस ट्रिपलेट होती है। इस तरीके से कर लो, वरना ऐसे भी कर सकते हो, यहाँ आठ रखोगे चौंसठ हो जाएगा, आठ का स्क्वायर चौंसठ प्लस का चौंसठ है, इधर आएगा माइनस का हो जाएगा, तो वाई स्क्वायर बराबर में सौ में से चौंसठ जाएगा, बचेगा छत्तीस, स्क्वायर हटेगा रूट चढ़ जाएगा, आंसर आ जाएगा छः, ठीक है। तो पहली संख्या आठ, दूसरी संख्या छः, उसने बोला इसका सम कितना आएगा, तो आठ और छः चौदह, तो आंसर हो जाएगा फोर्टीन, ठीक है। फोर्टीन मीन्स आंसर होगा आपका सी, क्योंकि दोनों का सम बोला था। एक्स की वैल्यू आपकी आठ आई, वाई की वैल्यू आपकी छः आई, तो आठ और छः कितना हो गया, चौदह। चलिए अगला क्वेश्चन दे रखा है, देखिए क्या बोला है, a man bought twenty four carats of orange for ten thousand rupees, यानी कि पच्चीस कैरेट खरीदे हैं इसने क्या, ऑरेंज, कितने में, दस हज़ार में। ही लॉस्ट फाइव कैरेट्स, पाँच कैरेट उसके ख़राब हो गए, ठीक है। और कह रहा है in order to earn a total profit twenty five percent the total cost, वो चाहता है पूरे पे उसको पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट हो, तो बताओ उसे कितने रुपए में बेचना पड़ेगा। तो सबसे पहली बात तो ये है कि उसने देखो क्या दिया है, उसने खरीदे थे पच्चीस कैरेट, कितने के, दस हज़ार के, पर उसको बेचना कितने में, साढ़े बारह, सॉरी पच्चीस परसेंट प्रॉफिट पे। तो इसमें क्या करेंगे, पच्चीस परसेंट प्रॉफिट जोड़ देंगे, पच्चीस परसेंट प्रॉफिट जोड़ेंगे, इसका पच्चीस परसेंट आएगा ढाई हज़ार, तो यानी कि हो गया साढ़े बारह हज़ार, यानी कि उसको साढ़े बारह हज़ार में बेचना है। अगर वो जितने का दस हज़ार का लाया था साढ़े बारह हज़ार का बेचता है तो ही उसको प्रॉफिट होगा ट्वेंटी फाइव परसेंट का। पर एक चीज़ देखिए, वो लाया कितना था, वो लाया था पच्चीस कैरेट, पर उसके पाँच ख़राब हो गए, तो अब कितने बचे हैं उसके पास, बीस कैरेट बचे हैं। यानी कि मैं बोलूँ कि उसके पास, उसने पच्चीस कैरेट ख़रीदे थे दस हज़ार के, उसको बेचना कितने का है, साढ़े बारह हज़ार में बेचना है, क्योंकि उसको क्या कमाना है, इस पर प्लस करना है ट्वेंटी फाइव परसेंट प्रॉफिट का, तो इतने का बेचना है। पर क्या हुआ, उसने पच्चीस की जगह अब कितने बेचने हैं, सिर्फ बीस ही बेचने हैं, क्योंकि उसके पास पाँच कैरेट ख़राब हो गए हैं। तो बीस से इसको डिवाइड कर दो, छः सौ पच्चीस आपका आंसर। ठीक है, रिपीट कर देता हूँ। देखो क्वेश्चन कह रहा है कि उसमें आपको साढ़े बारह हज़ार रुपये में बेचने हैं कितने, बीस कैरेट, क्योंकि पाँच ख़राब हो गए तो बीस ही तो बचे हैं। अब आप बीस बेच के इस पूरे का हिसाब लगाओगे तो इससे इसको कट गया जीरो, दो से काटोगे छः बार पे, दो से काटोगे पचास को पच्चीस, छः सौ पच्चीस रुपये का एक कैरेट बेचेगा, तब उसको पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है आपका। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, four number are in the ratio one ratio two ratio three ratio four and the sum is sixteen, the sum of the first and fourth number is equal to, यानी कि मैंने मान लिया नंबर हो गया एक्स, तो चारों का सम कितना दे रखा है सोलह। तो देखो अगर मैं इनको प्लस करता हूँ तो क्या आएगा, एक एक्स प्लस दो एक्स प्लस तीन एक्स प्लस चार एक्स बराबर में सोलह, तो चार तीन सात, सात और दो नौ और एक दस, यानी कि दस एक्स बराबर में दे रखा है सोलह, तो एक एक्स हो जाएगा कितना, सोलह बटे में दस। निकालना कितने का है मुझे, पहली और चौथी, तो पहली और चौथी कितनी हो जाएगी पाँच, तो पाँच से मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, सोलह पंचे अस्सी, अस्सी को दस से भाग करेंगे तो कितना आएगा आठ।
Okay, I hope so clear हुआ होगा। चलिए next question, if the complement of an angle is one fourth of the supplementary angle then the angle is, यानी कि देखो आपको पता हो, सबसे पहले अगर हम बात करें पूरक और संपूरक कोण, जो आपका पूरक कोण होता है वो होता है नाइन्टी माइनस थीटा, और जो संपूरक होता है वो होता है आपका एक सौ अस्सी माइनस थीटा। क्या बोला है उसने, वन फोर्थ है तो वन फोर्थ ले लिया, इसको सॉल्व कर दो, आपकी एक्स की वैल्यू, थीटा की वैल्यू निकल के आ जाएगी। चार की इधर मल्टीप्लाई करूँगा तो हो जाएगा नौ चौक छत्तीस, तीन सौ साठ माइनस फोर थीटा बराबर में एक सौ अस्सी माइनस थीटा। ये प्लस का फोर थीटा इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, और ये एक सौ अस्सी प्लस का इधर आएगा माइनस हो जाएगा, तो इधर आके बचा एक सौ अस्सी, फोर थीटा माइनस का इधर आएगा तो प्लस बचेगा थ्री थीटा, क्योंकि ये फोर थीटा माइनस का है, इधर आएगा प्लस हो जाएगा, और एक ऑलरेडी माइनस का थीटा है तो फोर प्लस का माइनस का एक थीटा बचा तीन थीटा, तीन से डिवाइड कर दोगे साठ आपका आंसर। ओके, रिपीट करता हूँ, नाइन्टी माइनस थीटा बराबर one eighty minus theta upon में फोर, फोर इधर गया, three sixty minus four theta is equal to one eighty minus theta, one eighty इधर आ गया तो बचा वन एट्टी, ये फोर थीटा इधर चला गया तो माइनस का थीटा प्लस का फोर थीटा, ये बचेगा थ्री थीटा बराबर में वन एट्टी, थ्री से वन एट्टी को काटा तो सिक्सटी आपका आंसर। ठीक है, चलिए आई होप सो क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ठीक है, और जो भी नए यूज़र्स हैं चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। चलिए अगला क्वेश्चन देखो दे रखा है, बहुत ही इंटरेस्टेड है। One two eight are the multiples together the number of zero end of the product must be, किससे, one number one three five seven dot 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 ninety nine, यानी कि वो कह रहा है अगर क्या करें हम एक तीन पाँच सात इस तरीके से और नंबर दे रखे हैं नाइन्टी नाइन तक है, उसको हम वन ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई करें तो कितनी जीरो आने की पॉसिबिलिटी है। तो ज़रा मुझे बताओ आप बात कि जो जीरो होता है वो सिर्फ दो और फाइव से आ सकता है। ओके, सिर्फ टू और फाइव से जीरो आ सकता है और कोई नहीं है रीज़न, स्मॉलेस्ट बता रहा हूँ मैं, ठीक है, आने को चार पाँच से भी आ जाएगा सबसे छोटा। तो यहाँ पे पाँच आ गया, फिर पंद्रह आएगा, फिर पच्चीस आएगा, फिर पैंतीस आएगा, पैंतालीस आएगा, ऐसे पाँच बहुत ज़्यादा बार आएंगे। उसके बाद हम देखें टू कितनी बार आ रहा है, तो देखा मैंने टू जो है यहाँ एक सौ अट्ठाईस है। एक सौ अट्ठाईस क्या होती है, टू की पावर सेवन होती है, यानी टू सेवन बार आएगा, तो सेवन बार टू आएगा तो और सेवन बार ही हम फाइव ले लेंगे, तो कितनी जीरो हो जाएगी, टोटल सात जीरो हो जाएंगी लास्ट में, आंसर हो जाएगा सी।
रिपीट करता हूँ, देखो लास्ट में दे रखा है 128, तो यानी कि 2 को 7 बार मल्टीप्लाई करोगे तो 128 आएगा, तो इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा 7, कि 7 जीरो इसमें पॉसिबल है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो दे रखा है। नेक्स्ट है आपका the number, the number between 4000 and 5000 is divisible by each of the 12, 18, 21, 32 is 4। दे रखा है आपको 4000 और 5000 के बीच में 12, 18, 21, 32 से विभाजित होने वाली कौन सी संख्या होगी। वैसे करोगे आप तो बहुत टफ पड़ जाएगा, ऑप्शन का यूज़ करो आप विद इन सेकेंड हो जाएंगे। देखो मैं आपको पहले समझा देता हूँ, जो संख्या होगी 12, 18, 21, 32 से डिवाइड होगी, तो मैं 12 ही उठा लेता हूँ अभी। जो संख्या 12 से डिवाइड होगी डेफिनेटली 4 से और 3 से डिवाइड होगी होगी, ठीक है। तो 4 से डिवाइड होने का मतलब होता है लास्ट की 3 संख्या 4 से डिवाइड हो, तो देखो सॉरी लास्ट की 2 डिजिट, लास्ट 2 डिजिट, ठीक है। तो देखो लास्ट में 0 3 है तो ये भी नहीं हो सकता, 2 3 है 23, 4 के पहाड़े में 23 भी नहीं आता, लास्ट में 32 है 4 के पहाड़े में आता है, आपका यही आंसर, ठीक है, क्योंकि लास्ट में 0 2 है, 0 2 भी आपका डिवाइड नहीं होता, तो आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है the value of one upon fifteen plus one upon thirty five plus one upon sixty two, three plus one upon ninety nine plus one upon one forty three. अगर इसको आप एलसीएम लेके करोगे तो आप बहुत ही लेंथी हो जाएगा। मैं इसको ट्रिक बता रहा हूँ, अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, ठीक है, चैनल्स को सब्सक्राइब करिएगा, अपना सपोर्ट बनाए रखिए और अपने इम्पोर्टेंट कमेंट्स भी करें, ठीक है, अपने व्यू बताएं मेरे को। चलिए देखिए वन अपॉन फिफ्टीन को we can write in the form of three into five, पंद्रह आएगा। ऐसे ही पैंतीस को लिख सकता हूँ मैं पाँच गुणा में सात प्लस तिरसठ को लिख सकता हूँ मैं सात गुणा में नौ डॉट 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 डॉट, ऐसे लास्ट में वन फोर्टी थ्री है, वन फोर्टी थ्री को मैं क्या लिख सकता हूँ ग्यारह गुणा में तेरह, ठीक है। इसी तरीके से हमने इसको ब्रेक कर लिया। अब ध्यान से देखो सब में टू टू का गैप होगा, टू ऐड हुआ, फिर टू ऐड हुआ, फिर टू ऐड हुआ, ऐसे लास्ट में भी टू ऐड हुआ। तो इस तरह का जब भी क्वेश्चन बने तो आप देखो नंबर्स कितने हैं, one two three four five, one two three four five, five number है, ऊपर लिखिए आप फाइव। सबसे छोटी संख्या नीचे लिखो और सबसे बड़ी संख्या फिर नीचे लिखो मल्टीप्लाई में, आंसर आपका आ गया।
रिपीट कर रहा हूँ, जितने नंबर हैं ऊपर नंबर लिखो, सबसे छोटी संख्या मल्टीप्लाई सबसे बड़ी संख्या, आपका आंसर आ जाएगा फाइव अपॉन थर्टी नाइन। अगर वीडियो पसंद आई हो, ट्रिक अच्छी लगी हो, आपको लग रहा है कि हाँ भाई वैल्यूएबल वीडियोज़ है आपके लिए, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ठीक है। चलिए आई होप आपको कंप्लीट हुआ होगा। आज के 20 question की सीरीज़ हमने सिर्फ 34 मिनट में कर ली है। सबसे पहली वाली वीडियो मैंने लगभग उसको अट्ठावन मिनट में बनाया था, 55 से अट्ठावन। फिर ये धीरे धीरे टाइम कम कर रहा हूँ मैं, ठीक है। टाइम कम करने का रीज़न क्या है, ताकि आप इन 20 question को इस स्टेज पे पहुँच जाए कि आप इसको 10 मिनट में कर दें, ठीक है। जब आप 20 question को 10 मिनट में कर दोगे तब आप उस लायक हो गए हो कि आप गवर्नमेंट जॉब को ले सकते हो, ठीक है। और मेरा टारगेट यही है आपको इस सिचुएशन में पहुंचाना कि आप 10 मिनट के अंदर 20 question करें मैं मिनिमम। चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। अगर आपको पसंद आ रही हो वीडियो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। और हाँ, अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल लिंक मिल जाएगा आपको कमेंट बॉक्स में, वहाँ जा कर के ज्वाइन हो जाएं, वहाँ पे मैं इस पीडीएफ को डाल देता हूँ, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, मिलेंगे फिर अगली वीडियो में। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत।